जय जय माता दी मित्रों, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मित्रों, इस दुनिया का सबसे अहम और सबसे महत्वपूर्ण चीज है प्रेम। हर इंसान को किसी न किसी से कभी न कभी कोई प्रेम होता है और यह उसके ऊपर है कि वह अपने प्रेम को प्राप्त करने के लिए कर्म करता है तो उसे पा लेता है, नहीं तो कोई भी कर्म नहीं करता तो उसका प्रेम छूट जाता है। राधा और श्री कृष्ण, इनका प्रेम अद्वितीय है और हर प्रेम में इन्हीं के उदाहरण दिए जाते हैं। अगर आप चाहते हैं कि जिससे प्यार करते हैं उसी तरह से आपका रिश्ता अटूट हो, जिस तरह से राधा और श्री कृष्ण का था। चाहते हैं कि जिससे प्यार करते हैं आप, वह स्त्री या पुरुष आपके प्रति भी उतना ही ईमानदार हो, उतना ही सच्चा हो जितना आप चाहते हैं, तो भगवान श्री कृष्ण का बहुत ही परम पवित्र शक्तिशाली मंत्र है। यह मंत्र जो है प्रेमी और प्रेमिका के दिल में प्यार पैदा करने के लिए ही है। भगवान श्री कृष्ण सम्मोहन का बहुत ही बड़े भगवान हैं, अर्थात kamdev और भगवान श्री कृष्ण को ही सम्मोहन के देवता माने जाते हैं और इनके अंदर जो सम्मोहन की शक्ति है वह अन्य किसी देवता के में नहीं था। तो आप इसकी आराधना करके, भगवान श्री कृष्ण की पूजा करके, संयुक्त रूप से राधा और श्री कृष्ण के साथ आप यह प्रेम के प्रति और प्रेम को प्राप्त कर सकते हैं जिसके लिए आप चाहते हैं, जिस व्यक्ति को आप चाहते हैं उसके दिल और दिमाग में वह प्यार की गहराई को आप पैदा कर सकते हैं। तो करना क्या है इसके लिए? इसके लिए कुछ चीज़ें हैं और कुछ नियम हैं। जब इस मंत्र का जाप करेंगे भगवान श्री कृष्ण के प्रेम के मंत्र को, तो आपको चंदन की माला लेनी है और भगवान श्री कृष्ण का जब मंत्र जाप करेंगे उस समय राधा और कृष्ण का जो संयुक्त रूप का है उसका एक प्रारूप रखिए, थोड़ा सा शहद अपने पास रखिए और लाल पुष्प अपने पास रखिए और उसके बाद आप अपनी प्रेमिका या फिर प्रेमी, अगर स्त्री कर रहे हैं तो प्रेमिका और पुरुष कर रहे हैं तो प्रेमिका का फोटो अपने पास रखिए और उसे देखते हुए मंत्र का जाप कीजिए। प्रतिदिन एक माला, दिन कोई सा भी प्रारंभ कर सकते हैं। बस आप संपूर्ण श्रद्धा से भगवान श्री कृष्ण की पूजा करते हुए, उनका आशीर्वाद प्राप्त करते हुए इस मंत्र का जाप कीजिए। आप देखेंगे कि प्रेम में आप असफल होंगे ही नहीं, आपका प्यार सफल होना ही है। मंत्र इस प्रकार है: ओम हुम ह्रीं शः क्लीं कृष्णाय नमः।
ओम हुम ह्रीं सः क्लीं कृष्णाय नमः। बस यही चमत्कारी मंत्र है मित्रों। और इस मंत्र की शक्ति के प्रभाव से आप देखेंगे कि आपके जीवन में प्यार का जो प्रारूप है वो किस तरह से बदलाव हो गया और आप किस तरह से आपको आपका प्यार मिल गया। अगर कोई समस्या हो, समझ में नहीं आता हो तो नंबर पर व्हाट्सएप या मैसेज कर सकते हैं। जय जय माता दी मित्रों।